नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम बनाएँगे पास्ता पिज़्ज़ा। ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है और बच्चों और बड़ों सबको बहुत ही पसंद आता है। जैसा कि आपको पता ही है, आजकल बच्चों को पिज़्ज़ा बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और देख लेते हैं इसमें सामग्री कौन-कौन सी लगेगी और कैसे बनेगा। मगर उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। तो आइए चलिए मैं बताती हूँ आपको कि हमने पिज़्ज़ा किस तरह से बनाया है। पिज़्ज़ा और पास्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमको पास्ता बनाना पड़ेगा। तो हमने मैक्रोनी पास्ता लिया है। तो सबसे पहले हम सॉस के लिए टमाटर बॉयल कर लेते हैं। तो ये चार टमाटर हमने थोड़ा सा कट लगा के और उबालने के लिए रख दिया और टमाटर हमने निकाल लिया है। उसके बाद हमने उसमें पास्ता बॉयल करने के लिए रख दिया। तो हमने मैक्रोनी लिया है, आप जो भी पास्ता आपके पास हो आप ले सकते हैं। अब हम टमाटर टमाटर जो है उसकी हम प्यूरी बना लेंगे। और अब हमने रख दिया है पैन और पैन में हमने डाल दिया थोड़ा सा बटर और थोड़ा सा हमने तेल डाल दिया ताकि बटर हमारा जले ना। और जब हमारा बटर पिघल जाएगा तब हम इसमें डालेंगे प्याज। तो हमने एक प्याज को बारीक बारीक काट लिया है और उसको हम इसमें डाल देंगे। तो बटर पिघल गया है, अब हम इसमें प्याज डाल देते हैं। और हमने प्याज को बारीक बारीक काट लिया है और थोड़े से प्याज हमने काटे हैं चौकोर चौकोर और शिमला मिर्च ये सब हमने काट के रख लिया है पिज़्ज़ा बनाने के लिए। तो थोड़ा सा हम इसको सौते करेंगे, उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट और उसको भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। और जब ये हमारा दोनों भुन जाएगा, ज़्यादा इसको ब्राउन नहीं करना है, बस ट्रांसपेरेंट ही रहेगा, थोड़ा सा कच्चापन निकल जाए। और अब हम ये टमाटर इसमें डाल देंगे और इसको हम अच्छे से पकाएंगे। और इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च ताकि इसका कलर और भी अच्छा रेड कलर आए। तो हमने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी, थोड़ा सा हम इसमें तीखी वाली लाल मिर्च भी डाल देंगे ताकि इसका स्वाद बहुत अच्छा सा आए। और ये टमाटर चूँकि देसी टमाटर है तो इसमें हम और भी चीज़ें मिलाएंगे जिससे इसका खट्टापन थोड़ा सा कम हो जाए। नमक भी हमने डाल दिया स्वाद के अनुसार और इसको हम अच्छे से पकने देंगे। इसका पकना बहुत ज़रूरी है। हालांकि टमाटर हमने बॉयल किया है तो वो ऑलरेडी पका है, लेकिन जब सब साथ में मिक्स करके पकते हैं तो उसका स्वाद अच्छा आता है। और अब हमने इसमें दो चम्मच टमाटो सॉस डाल दिया है।
टोमेटो सॉस हमने इसलिए डाला है क्योंकि जो हमारी टमाटर की खटास है, उसके खटास को कम करने के लिए हमने इसमें टोमेटो सॉस डाला है। और थोड़ा सा हमने इसमें काली मिर्च डाल दिया है और आधा चम्मच हमने ऑरिगेनो डाल दिया है। अब सबको हम मिक्स करके अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद हम इसमें जो पास्ता हमने बॉयल करके रखा है इसको हम डाल देंगे। और अच्छी तरह से हम मसाले में इसको मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम इसको इसमें और भी चीज़ें मिक्स करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको मैक्रोनी को अच्छे से मसाले में मिक्स कर देते हैं और इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा चीज़। तो हमने मोज़रेला चीज़ लिया है, उसी को हमने इसमें कद्दूकस करके डाल दिया है। और उसके बाद हम इसमें थोड़ी सी इसमें हम यूज करेंगे बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। शिमला मिर्च हमने पहले इसलिए नहीं यूज किया है क्योंकि उसका क्रंचीनेस चला जाएगा। जब ये मसालों के साथ पकता तो उसका क्रंचीनेस चला जाता। और इसको हम इसीलिए थोड़ा सा लास्ट में डालेंगे ताकि थोड़ा सा इसके गर्माहट से वो हल्का सा पक जाए, उससे ज़्यादा हमको नहीं पकाना। तो ये हमने देखिए शिमला मिर्च डाल दिया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक से दो मिनट के लिए हम इसको पकने देंगे। उसके बाद हम इसको गैस से उतार लेंगे। तो ये हमने मिक्स कर दिया है और एक से दो मिनट ही हम इसको पकाएँगे, ज़्यादा नहीं पकाएँगे। गैस हमने बंद कर दिया है और अब हम इसको गैस से उतार लेंगे अभी। उसके बाद हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम पास्ता पिज़्ज़ा हम बनाएँगे। तो अब ये देखिए हो चुका है और इसको हम गैस से उतार लेते हैं। और अब हमने उसी पैन को साफ़ करके दोबारा रख दिया है और अब हम इसमें पिज़्ज़ा बनाएँगे। तो आप चाहें तो माइक्रोवेव में भी बना सकते हैं। मैंने पैन में इसलिए बताया है क्योंकि सबके पास माइक्रोवेव नहीं होता। तो मेरे पास तो है, लेकिन हमने सोचा मैं इसी में बना देती हूँ ताकि आसानी से कोई भी बना सके। तो थोड़ा सा हमने पैन में ऑयल डाला है और उसको हम पिज़्ज़ा बेस को हमने उस पर रख दिया है। तो एक तरफ़ जब सिक गया है तो हमने इसको पलट दिया है और अब हम इस पर लगाएँगे थोड़ा सा पिज़्ज़ा सॉस और उसके बाद हम इसके ऊपर टॉपिंग करेंगे। तो पिज़्ज़ा सॉस को हम पूरी बेस पे अच्छे से मिक्स कर देंगे, लगा देंगे ताकि चारों तरफ़ ये बराबर से लग जाए। और उसके बाद हम इसके ऊपर डालेंगे जो हमने मैक्रोनी बना के रखी है, उसको हम अच्छे से पूरी पिज़्ज़ा पे अच्छे से फैला देंगे। जितनी मात्रा में आपको डालना है, आप अपने अनुसार डाल सकते हैं। तो हमने ये पूरे देखिए, पूरी तरह से अच्छे से फैला दिया है और इसके ऊपर से अब हम ये थोड़ा सा लाल शिमला मिर्च और हरी शिमला मिर्च अगर आपके पास नहीं है तो आप एक ही शिमला मिर्च यूज़ कर सकते हैं, सिर्फ ग्रीन वाली। तो इसको हम इस तरह से चौकोर चौकोर टुकड़ों में काट लिया है और अच्छे से हम इसको फैला देंगे। और इसी तरह से हमने प्याज को भी काट के रख लिया है, उसको भी हम फैला देंगे पूरे पिज़्ज़े पे। और उसके बाद हम इसके ऊपर से मोज़रेला चीज़ डालेंगे। तो चीज़ को हमने पहले से ग्रेट कर लिया है और अच्छे से आपको जितना डालना है भर भर के चीज़ का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो पूरी तरह से इसको हम ढक देंगे ऊपर से। और चीज़ डालने के बाद हम इसके ऊपर से थोड़ा सा डालेंगे चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो, ताकि इसका फ्लेवर ऊपर से भी आए। अगर आपके पास ऑलिव हो तो आप उसको भी काट के ऊपर से डाल सकते हैं, और नहीं है तो भी कोई बात नहीं है। तो हमने पिज़्ज़ा के ऊपर से थोड़ा सा ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल कर दिया है और अब हम इसको ढक देंगे। और ढक के हम बिल्कुल फ्लेम कम करके और इसको तीन से चार मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि हमारा अच्छे से चीज़ जो है मेल्ट हो जाए। तो अब देखिए चीज़ हमारा मेल्ट हो चुका है और अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में और इसको हम कट करके सर्व करेंगे। तो पिज़्ज़ा हमारा बनके तैयार हो गया है। उम्मीद है आपको पसंद आएगा और अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा और जो बगल में घंटी का निशान है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी जो भी वीडियो आए आपको सबसे पहले मिले। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।